हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में class9 के maths का चैप्टर 6 की theorem नंबर 6.1 करेंगे। ठीक है, ये theorem क्या है, अगर दो लाइंस इंटरसेक्ट कर रही है एक दूसरे को तो आपको proof करना है कि उनका वर्टिकल OPPOSITE ANGLE इक्वल होगा। दो लाइंस एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हैं, एक लाइन ये हो गई, दूसरी लाइन ये हो गई, ठीक है, ये दोनों लाइंस एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं, कट कर रहे हैं किसी भी एक पॉइंट पे, तो इन लाइंस के नेम लिख लें। ये हो गया ए बी, ए बी एक लाइन हो गई, दूसरी लाइन हो गई सी डी, एंड ये दोनों एक दूसरे को किस पॉइंट पे कट कर रही हैं, ओ पॉइंट पे। इसको नेमिंग क्या कर लेते हैं, ओ। आपको क्या proof करना है, इनका vertical opposite angle, vertical opposite angle, तो इसको सभी को नेमिंग कर देते हैं, angle 1, angle 2, angle 3, ये हो गया आपके पास angle 4। Vertical opposite angles कौन से हो जाएंगे, 1 का अपोजिट 3, 1 का अपोजिट 3, तो मीन्स 1 is equal to 3, ये proof करना है। 2 का अपोजिट 4, तो आपको ये proof करना है angle 2 is equal to angle 4। ठीक है, दो लाइंस एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हैं ओ पॉइंट पे, इनके वर्टिकल OPPOSITE angles proof करने हैं कि इक्वल हैं। स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले गिवन में क्या हो जाएगा, देखिए आपने डायग्राम बना दिया, तो अब डायग्राम के अकॉर्डिंग लिखोगे गिवन में। A B and C D are two lines, A B and C D two lines intersecting, intersecting at point O, at point O, ये हो गया गिवन में। टू proof, proof क्या करना है इसमें, angle 1 is equal to angle 3, angle 1 is equal to angle 3 and angle 2 is equal to angle 4, ये proof करना है। ठीक है, 1 3 के इक्वल है और 2 4 के इक्वल है। proof स्टार्ट करें। सबसे पहले देखिए A B is a line, A B is a line, कैसे पता? ऑफकोर्स गिवन में भी लिखा हुआ आपने A B and C D are two lines intersecting at point O. A B is a line, therefore आप लिख सकते हो angle 1 plus angle 4 is equal to 180। Reason क्या हो जाएगा, angle 1 and angle 4 180, एक स्ट्रेट लाइन पे दो एंगल्स बन रहे हैं, लीनियर पेयर। रीजन क्या हो जाएगा, linear pair, and this is equation number 1। Reason लिखिए लीनियर पेयर। नेक्स्ट देखिए, now C D is a line, C D भी तो एक लाइन है, C D is a line, और अगर सी डी लाइन है तो जो उस पर एंगल्स बने हैं उनका सम भी तो 180 होगा, सेम रीजन लीनियर पेयर। तो इस पे आप क्या लिखोगे, therefore 1 plus angle 2 is equal to 180, and इसका भी इक्वेशन नंबर 2 कर लिया और रीजन हो जाएगा same, linear pair. Linear pair, linear pair पता है क्या होता है, एक लाइन पे या दो एडजेसेंट एंगल्स, ठीक है, एक स्ट्रेट लाइन पे दो एडजेसेंट एंगल्स, इनका सम कितना होगा 180। This is linear property. अब देखिए 1 एंड 2 दो इक्वेशंस लिखी आपने, इक्वेशन 1 एंड इक्वेशन 2, दोनों का राइट हैंड साइड कितना है, इक्वल है, और दोनों का राइट हैंड साइड इक्वल कितना है 180, तो उनका लेफ्ट हैंड साइड भी इक्वल हो जाएगा। तो आपको वही लिखना है from equation first and second, from equation first and second. तो angle 1 plus angle 4 is equal to angle 1 plus angle 2। ये आपने किससे लिखा है, इक्वेशन 1 एंड 2 से। दोनों तरफ देखिए इक्वेशन 1 दे रखी है, एंगल 1 दोनों तरफ, लेफ्ट हैंड साइड में भी एंड राइट हैंड साइड में भी एंगल 1 आ गया आपका। तो एंगल 1 से एंगल 1 कैंसिल आउट कर लिया आपने, तो कितना बचा आपके पास, angle 4 is equal to angle 2। तो आपने एक तो proof कर दिया कि 2 4 के इक्वल है। नाउ 1 को 3 से proof करने के लिए क्या आपको पूरा लिखने की जरूरत है, कोई जरूरत नहीं है, डायरेक्ट लिख दीजिए similarly, similarly angle 1 is equal to angle 3, hence proof. Similarly कैसे हो जाएगा, देखो आपने proof ये दोनों साइड्स ली थी और ये दोनों लिए थे। साइड्स मीन्स अगर आपने ये लाइन ली है ए बी, तो उस पर इधर भी 1 4, ये भी तो 180 और दूसरी तरफ भी तो 180 आता। तो अब इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि ये वाला साइड लिया आपने, तो 1 एंड 4 लिया, लीनियर पेयर से 180 लिखा, इन दोनों को लिया 1 लीनियर पेयर से 180 लिखा, 1 दोनों में कैंसिल था तो 2 4 आ गया। लेकिन इसका अपोजिट कर लेते, आपने पहले 1 4 लिया, ठीक है, अब सी डी के ये वाले एंगल ले लेते आप, दोनों में क्या कॉमन होता, देखो 1 4 4 3, तो क्या कॉमन होता 4, तो क्या हो जाता 1 is equal to 3, तो 1 is equal to 3 हो जाता। तो इसलिए पूरा प्रोसेस करने से अच्छा है आप डायरेक्ट लिख दीजिए कि सिमिलरली 1 हो गया 3 के, हैंस प्रूव्ड। कैसे किया है, दो लाइन्स लिए हैं आपने, लीनियर पेयर से ये लिखा, सेकंड लिखा, उसके बाद इक्वल कैंसिल आउट कर दिए, 1 1 दोनों में कॉमन था, आपने proof कर दिया। Okay, thank you.